सो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel V4VALUE में। आज हम लोग बात करने वाले हैं Jubilant Foodworks के बारे में कि आखिर ये शेयर अपने ऑल टाइम हाई से ऑलमोस्ट 40 to 45% क्यों डाउन ट्रेंड पे गया और हाल ही में ऐसा क्या हुआ जिसकी वजह से ये शेयर लास्ट 1 मंथ में भी 14% डाउन ट्रेंड पे गया है। तो अगर आप इस स्टॉक में इन्वेस्टेड है या इन्वेस्ट करने की सोच रहे हैं तो ये वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। So without wasting any time let's start the video. So जैसे कि आप लोग देख पा रहे होंगे, ये अपने ऑल टाइम हाई से ऑलमोस्ट 40 to 45% down trend पे दिखा रहा है। इसके पीछे का जो मेन रीजन है, ये लास्ट 2 क्वार्टर से इन्वेस्टर्स के एक्सपेक्टेशन के अकॉर्डिंग अपने रिजल्ट्स नहीं ला पा रहा है। और तो और इस कंपनी के लिए जो कि एक काफ़ी बड़ा रोल प्ले करते थे प्रतीक रश्मिकांत पोटा जी, जो कि इस कंपनी के CEO और होल टाइम डायरेक्टर थे, जिसने काफ़ी सारे अलग अलग बदलाव लाए थे इस कंपनी के लिए। इस कंपनी के लिए अपना एक खुद का एप्लीकेशन लॉन्च किया और भी काफ़ी सारे अलग अलग बदलाव लाए जो कि काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव वे में लेके गए। उन्होंने इस कंपनी से रिज़ाइन कर दिया, जिसकी वजह से मार्केट ने इस पर काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव मोमेंटम दिखाया इसे। सो जैसे कि आप देख पा रहे हैं, लास्ट 1 मंथ में ऑलमोस्ट 40% का डाउन ट्रेंड दिखा रहा है। बट अगर बात करें आप कंपनी के बारे में, कंपनी के फंडामेंटल्स के बारे में, तो पर्सनली मैं बोलूँ तो मेरे को कंपनी काफ़ी अच्छी लगती है। कंपनी का ब्रांड वैल्यू आप जैसे कि जानते ही होंगे, कंपनी दो ब्रांड्स को रिप्रेजेंट करती है अभी के टाइम पे, डोमिनोज पिज़्ज़ा और डंकिन डोनट्स। दोनों के दोनों ही बहुत ही ज़्यादा फेमस ब्रांड्स हैं। मे बी आपने डंकिन डोनट्स का नाम ना भी सुना हो, but I am giving a damn surety about this कि आपने डोमिनोज पिज़्ज़ा का नाम सुना ही होगा, ऑल्दो आपने डोमिनोज पिज़्ज़ा खाया भी होगा। तो आप खुद सोच सकते हैं जब कंपनी इतने बड़े ब्रांड्स को होल्ड कर रही है तो कंपनी कितनी ज़्यादा रेपुटेटेड है। डोमिनोज पिज़्ज़ा आज के टाइम पे इंडिया के हर एक सिटी में अवेलेबल है, छोटे छोटे विलेजेस तक में अवेलेबल हो रहा है। तो आने वाले टाइम पे ये काफ़ी ज़्यादा आपको मोमेंटम प्रोवाइड कर सकता है। अगर फाइनेंशियल्स के बारे में बात करें तो जैसे कि आप देख पा रहे होंगे 2018 में 196 करोड़, 2019 में 319 करोड़, then यहाँ पे आपको डाउन ट्रेंड देखने को मिल रहा है 2020 में 279 करोड़ और 2021 में 231 करोड़। तो इसके पीछे का जो मेन कारण था वो कोविड-19 था। कोविड-19 ने काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट करा था इन रेस्टोरेंट बिजनेस को। बट अगर आप कैश फ्लो के बारे में बात करें तो इस कंपनी ने इस बीते साल में काफ़ी अच्छा कैश फ्लो इकट्ठा करा है, जिसे ये आगे आने वाले टाइम पे अपने बिजनेस में लगा सकती है। कंपनी के होल्डिंग्स के बारे में बात करें तो कंपनी के प्रमोटर्स ने लगभग 41% का स्टेक होल्ड किया है। म्यूचुअल फंड का स्टेक है 9.54%। अगर फॉरेन इन्वेस्टर्स की बात करें तो उन्होंने लगभग 39% होल्ड करा है इस कंपनी का। और रिटेलर्स की बात करें तो उन्होंने लगभग 7% की यहाँ पे होल्डिंग रखी है। तो मैं अभी भी ये कह सकता हूँ कि कंपनी के जो भी मेजोरिटी ऑफ the shares हैं वो एक काफ़ी स्ट्रॉन्ग हैंड्स में है, जिसका मतलब ये साफ निकल के आता है कि कंपनी के ऊपर अभी भी काफ़ी लोगों का बिलीव है, रिसर्चर्स का बिलीव है और आने वाले टाइम पे ये कंपनी ज़रूर कुछ ना कुछ करके दिखाएगी। सो अभी के टाइम पे जिस डिस्काउंट पे ट्रेड कर रही है, आप बेशक इस डिस्काउंट पे इसे बाय कर सकते हैं, बट फुल अमाउंट कभी भी बाय मत कीजिएगा। हो सकता है इसे आने वाले 1 से 1.5 महीने में इसमें थोड़ा बहुत और करेक्शन देखने को मिले। तो आप इसमें क्या कर सकते हैं, SIP के थ्रू यानी थोड़ा थोड़ा अमाउंट आप डालेंगे जैसे जैसे इसे डिप मिलेगा। अभी आप एक डिप पे ले सकते हैं, then अगर ये आपको 2200 या 2300 पे आता है तो वहाँ पे आप एक डिप बाइंग कर सकते हैं, जिससे कि क्या होगा आपको एवरेज आउट का एक बहुत अच्छा सपोर्ट मिल जाएगा। तो I hope आपको समझ में आ गया हो आपको क्या करना है। बट मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि अगर आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो एक बार अपनी तरफ से भी एक बार इसके एनालिटिक्स वगैरह, इसके फाइनेंशियल्स वगैरह चेक कर लीजिएगा बिफोर इन्वेस्टिंग। अगर मैं पर्सनली बात करूँ तो मेरे को ये स्टॉक काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता है। आने वाले टाइम पे ये ज़रूर कुछ ना कुछ करके दिखाएगा और उसके लिए मैं इस पर बैट कर सकता हूँ क्योंकि अभी ये काफ़ी ज़्यादा अच्छे डिस्काउंट पर ट्रेड कर रहा है। मुझे कमेंट करके बताइए कि क्या आप इस शेयर में इन्वेस्ट करना चाहते हैं या ऑलरेडी इन्वेस्टेड हैं। और अगर आपको इस वीडियो की इन्फॉर्मेशन पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, साथ ही उस बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करिएगा। और अगर आपके पास थोड़ा और समय है इन्वेस्टमेंट को देने के लिए तो प्लीज़ मेरी ये बिकमिंग अ बेटर इन्वेस्टर की प्लेलिस्ट ज़रूर देखिएगा। सो जल्दी मिलते हैं ऐसी एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए stay safe and good bye. Thank you दोस्तों।